हेलो बडीज, मैं हूं आपका दोस्त मनीष पाटिल और ये हमारा यूट्यूब चैनल Margdarshak Guruji। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं माइट के बारे में। गाइस लास्ट वीडियो में हम लोगों ने मैं के बारे में डिटेल में चर्चा कर चुके हैं। अगर अभी तक आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा हो तो उसे जरूर देख लीजिएगा ताकि यह कॉन्सेप्ट आपको और अच्छी तरह से समझ में आ सके, क्योंकि मे का ही पास्ट टेंस होता है माइट, है ना, क्योंकि माइट ऐसी मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब है जो प्रेजेंट और पास्ट दोनों में इस्तेमाल होती है। अब यहां पर मैं दोनों ही तरीके से आप लोगों को समझाने वाला हूं। तो सबसे पहले दोस्तों देखते हैं माइट। माइट का मतलब होता है सका, सकता था या सकता है, मतलब माइट प्रेजेंट और पास्ट दोनों में इस्तेमाल होता है, है ना। इसकी आइडेंटिफिकेशन होती है दो। पहले पास्ट की आइडेंटिफिकेशन, पहले मैं इसको पास्ट की तरह आपको समझा दूं। सकता, सकती, सकते आकर थाती थे, सकता, सकती, सकते आकर थाती थे, और उसमें लगा हो शायद, है ना, शायद का भाव एक्सप्रेस होता हो। जैसे शायद बारिश हो सकती थी, शायद तुम्हारे पापा यहां आ सकते थे, शायद वह तुम्हें पैसे दे सकता था, शायद बिजली कड़कड़ा सकती थी, शायद ओले गिर सकते थे, शायद वह तुम्हें पीट सकता था, शायद वह तुम्हारी बेइज्जती कर सकता था, शायद वह तुम्हें बदनाम कर सकता था, शायद मैं उसके लिए इंतजार कर सकता था उस वक्त। मतलब मैं पास्ट के बारे में बात कर रहा हूं। तो जब भी मैं किसी संभावना को लेकर पास्ट में बात करूंगा तो वहां पर इस्तेमाल करूंगा माइट, ठीक है। उसी तरह सकता, सकती, सकते आकर है हुए आए और शायद ही वाला भाव दे तो ये प्रेजेंट में आता है दोस्तों। ये माइट फिर पास्ट नहीं होगा, फिर वो प्रेजेंट होगा। जैसे शायद ही बारिश हो सकती है, अगर मैं बोलता हूं शायद बारिश हो सकती थी तो ये पास्ट की बात है। शायद ही बारिश हो सकती है, है मतलब ये प्रेजेंट की बात है। तो दोस्तों अगर मुझे संभावना बताना हो पास्ट में तो मैं इस्तेमाल करता हूं सकता, सकती, सकते आकर थाती थे का। अगर मुझे संभावना बतानी हो प्रेजेंट में तो मैं शायद ही वर्ड का इस्तेमाल करता हूं। जैसे शायद बारिश हो सकती थी, अगर ऐसा सेंटेंस आ रहा है तो माइट। शायद ही बारिश हो सकती है, शायद ही बारिश हो सकती है। अब शायद ही बारिश हो सकती थी ऐसी संभावना हम पास्ट में नहीं बताते। शायद ही बारिश हो सकती है, हो सकती है मतलब अभी, शायद ही न के बराबर, लेस पॉसिबिलिटी। तो जब संभावना लगती है किसी चीज की, ज्यादा संभावना पास्ट में, तो हम लोग वहां इस्तेमाल करते हैं माइट का। और अगर संभावना कम लग रही है प्रेजेंट में तो हम लोग इस्तेमाल करते हैं माइट का प्रेजेंट में। सबसे पहले दोस्तों क्या करते हैं, इनका हम पास्ट में सेंटेंस बनाकर देखते हैं ताकि हमको क्लियर हो पाए। यहां पर देखिएगा जो ये माइट है वो किस सेंसेस में यूज किए जाते हैं। पहला सेंस देखिएगा, पास्ट में पॉसिबिलिटी को एक्सप्रेस करने के लिए माइट का इस्तेमाल किया जा सकता है। जैसे बारिश हो सकती थी, वह मेरे घर आ सकता था, मैं उसकी मदद कर सकता था, तुम मुझसे बात कर सकते थे। कब? पास्ट में। ऐसी पॉसिबिलिटी थी कि वह तुम्हें पीट सकता था, ऐसी संभावना थी कि ओले गिर सकते थे, ओले गिरते हैं, है ना, सो ओले गिर सकते थे, ऐसी संभावना है कि वह तुम्हें इग्नोर कर सकता था, थी ऐसी संभावना थी, मतलब उस वक्त ऐसा लग रहा था कि वह तुम्हें इग्नोर कर सकता था, वह नया बिजनेस शुरू कर सकता था, ऐसी संभावना थी, पर उसने किया नहीं, है ना। वह यूट्यूब पर वीडियोस बना सकता था, ऐसी संभावना थी पास्ट में, लेकिन उसने बनाए नहीं।
तो जब भी हम लोग पास्ट में पॉसिबिलिटी की बात करते हैं तो हम लोग माइट का इस्तेमाल करते हैं। दूसरा, प्रेजेंट में लेस पॉसिबिलिटी, कम संभावना की बात करते हैं, प्रेजेंट में कम संभावना की, तो भी हम लोग माइट का इस्तेमाल करते हैं। जैसे शायद ही बारिश हो सकती है, हो सकती है, है मतलब प्रेजेंट, प्रेजेंट में कम संभावना, शायद ही। दोस्तों ये दो वर्ड्स को जरा ध्यान से सुनिएगा, शायद और शायद ही। अगर हम बोलते हैं शायद तो थोड़ी संभावना ज्यादा है, और हम जैसे ही बोलते हैं शायद ही तो इसका मतलब होता है न के बराबर संभावना है। तो जब हम अपने सेंटेंस में बोल रहे हैं लेस पॉसिबिलिटी, कम संभावना, तो उसके लिए वर्ड हिंदी में आता है शायद ही, शायद ही बारिश हो सकती है, तो हम लोग इस्तेमाल करेंगे प्रेजेंट में माइट का, है ना। माइट प्रेजेंट और पास्ट दोनों में इस्तेमाल होता है, लेकिन स्टूडेंट सबसे ज्यादा कंफ्यूज होते हैं इनके यूजेस को लेकर, क्योंकि ये कब पास्ट होता है और कब प्रेजेंट होता है। बहुत सारे स्टूडेंट्स में जब मैं पढ़ाता हूं तो पूछने की कोशिश करते हैं, सर पता कैसे चलता है कि हम ये प्रेजेंट का है और ये पास्ट का है। गाइस, आप अगर किसी में, किसी को भी इंग्लिश में बात करते हुए सुनेंगे ना, तब आपको समझ में आएगा कि हिंदी में देखिए, सबसे पहले अपनी मदर टंग में देखिए ताकि आप चीजों को गहराई से समझ पाए। क्या होता है, जब भी कोई प्रेजेंट में बात करना शुरू करता है तो सिर्फ वो प्रेजेंट टेंस में ही बोलते रहेगा। आप गौर कीजिएगा, जब भी कोई पास्ट में बात करना शुरू करेगा तो एक सीक्वेंस ऑफ द सीरीज शुरू हो जाएगी, एक सेंटेंसेस की सीरीज शुरू हो जाती है। हम पास्ट के ही सेंटेंस बोलने लग जाते हैं, और जब हम फ्यूचर के बारे में बात करते हैं तो हम फ्यूचर के ही सेंटेंस वो सीक्वेंस में बोलते चले जाते हैं। कभी भी ऐसा नहीं होता कि आपने एक सेंटेंस प्रेजेंट का बोला, एक सेंटेंस पास्ट का बोला, एक सेंटेंस फ्यूचर का, होता नहीं है, बात ही नहीं समझ में आएगी। तो हम पर्टिकुलर एक टेंस के बारे में बात करते हैं, या तो हम प्रेजेंट टेंस में बात करते हैं, या तो हम पास्ट टेंस में बात करते हैं, या तो हम फ्यूचर टेंस में बात करते हैं। जैसे देखो, मैं इंदौर गया था ना, तब वहां मैं मेरे, आ, मेरे बुआ से मिला, फिर मैंने उनको पैसे दिए, फिर वो मेरे घर आए थे, फिर मैंने उन, मैं, वो और मैं मार्केट गए थे, हमने वहां पर पानी पूरी खाई थी, फिर उन्होंने मेरे लिए एक नया शर्ट खरीदा था। तो ये जो था, ये पास्ट वाली बातें पूरी। देखो, मैं, मैं कल सलमान खान से मिलूंगा, फिर उनके बाद उनका ऑटोग्राफ लूंगा, उनसे कुछ पूछूंगा, उनकी फिल्मों के बारे में जानूंगा, गा मतलब फ्यूचर। तो जब भी हम लोग फ्यूचर की बात करने लगे ना, बहुत सारे सीक्वेंस में फ्यूचर के सेंटेंस आने लग जाते हैं। जब भी हम पास्ट की बात करते हैं, सीक्वेंस में पास्ट के सेंटेंस आने लग जाते हैं, और जब भी हम प्रेजेंट की बात करते हैं तो सीक्वेंस में प्रेजेंट के सेंटेंस आने लग जाते हैं। अब जरा समझिएगा, जब भी आप पास्ट में बात कर रहे हैं और माइट आया तो वो प्रेजेंट का नहीं हो सकता, वो पास्ट का ही होगा। जब भी आप प्रेजेंट में बात कर रहे हैं और माइट का इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो पास्ट का नहीं हो सकता, वो प्रेजेंट का ही होगा। ऐसा ही होता है। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसी वर्ब भी पूछते हैं कि सर जैसे बहुत सारी ऐसी वर्ब्स होती है, जैसे पुट ले लो, कट ले लो, इनके तीनों फॉर्म एक जैसे चलते हैं। मैं पेड़ काटता हूं, आई कट ट्री, मैंने पेड़ काटा, आई कट ट्री, दोनों का मत, दोनों के सेंटेंस तो सेम है। सर पता कैसे चलेगा कि कब प्रेजेंट और कब पास्ट है? यह पता चलता है on the basis of the sequence of the sentences. Whenever you are talking to the particular tense, you can, anyone can identify that particular tense. If you are talking in past tense, that sentence will be in past, and if you are talking in present tense, that sentence will be in present tense. So ये हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं on the basis of that particular tense in which we are talking. जिसमें हम बात करते हैं उसके आधार पर इसको आइडेंटिफाई करते हैं, है ना दोस्तों। तो अगर ऐसा आ रहा है आई कट ट्री और हम प्रेजेंट में बातचीत कर रहे हैं तो मतलब वो प्रेजेंट का सेंटेंस हुआ। अगर हम पास्ट की किसी सीक्वेंस में बात कर रहे हैं और वहां पर आई कट ट्री आता है, मतलब हम पास्ट के सेंटेंस के बारे में बात कर रहे हैं, तो ये ऑटोमेटिक समझ में आता है जितना आप कम्युनिकेशन से फैमिलियर होते हैं। Whenever you become so much familiar with the communication, all the things automatically known by you, so you don't have to worry about this. Automatically after some days you will be expert if you practice about this, damn sure. Okay, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। प्रेजेंट में लेस पॉसिबिलिटी, कम संभावना के लिए ना शायद ही वहीं आ सकता है, शायद ही न के बराबर संभावना है, ऐसा लग नहीं रहा है कि वहीं आएगा, शायद ही वहीं आ सकता है, शायद ही राम मुझे बर्थडे में इनवाइट कर सकता है, शायद ही वो तुम्हारी मदद कर सकता है, शायद ही वो इस महीने बिजनेस शुरू, शुरू कर सकता है, शायद ही हो सकता है वो अगले, अगले महीने करे, उसके अगले महीने करे, पर शायद ही इस महीने, इस महीने उसके बिजनेस शुरू करने की संभावना बहुत कम है। तो प्रेजेंट में लेस पॉसिबिलिटी के लिए भी हम लोग माइट का इस्तेमाल करते हैं। प्रेजेंट में मोर पोलाइटनेस, अगर हम लोगों को ज्यादा पोलाइटनेस दर्शाना है तो भी हम लोग माइट का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे I may help you, it's a common thing, but इसमें और स्पेशलाइजेशन लाना है, सो आई Might हेल्प यू, मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूं। If I want to, uh, show my politeness in my sentence, so I may use there may, but if I want to more politeness in my sentence, so I can use there might replace of, in replace of may. तो मे की जगह हम लोग माइट का इस्तेमाल कर सकते हैं। कब कर सकते हैं? जब हम लोगों को मोर पोलाइटनेस शो करना हो। जैसे, अ, जैसे वह तुम्हारी मदद कर सकता है, ही मे हेल्प यू, तो ये तो नॉर्मल पोलाइटनेस हुई। ही Might हेल्प यू, वो तुम्हारी मदद कर सकता है, ज्यादा पोलाइटनेस को शो करना है तो भी हम लोग प्रेजेंट में माइट का इस्तेमाल करते हैं। प्रेजेंट में परमिशन लेना या देना हो तो भी हम लोग माइट का इस्तेमाल करते हैं। जैसे मे आई कम इन सर, तो हम लोग मे आई कम इन सर बोलते हैं, तो मे से कम पॉसिबिलिटी शो होती है। जब आपको मे और माइट का मैं कंपैरिजन बताऊंगा, दोनों को समझाऊंगा कि दोनों के बीच फर्क क्या है, शायद तब उस चीज को मैं बहुत अच्छी तरह से समझा पाऊंगा। तब तक के लिए वेट कीजिए, अभी इसी को समझिए कि हम लोग जब प्रेजेंट में परमिशन लेना या देने के भाव को एक्सप्रेस करना चाहते हैं तो भी माइट का इस्तेमाल होता है। जैसे मुझे बोलना है क्या सर मैं अंदर आ सकता हूं, तो अगर मुझे कम पोलाइटनेस के साथ बोलना है, परमिशन का, परमिशन को एक्सप्रेस करना है कम पोलाइटनेस के साथ, तो मैं, मैं यूज करूंगा मे आई कम इन सर। लेकिन मुझे अगर ज्यादा पोलाइटनेस शो करना है परमिशन मांगने के लिए, तो मुझे वहां यूज करना होगा might, might I come in sir, क्या मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूं। If I want to show my politeness to that particular person, so I will ask there may I come in sir. लेकिन अगर more politeness I have to express before that particular person, so I you, I will use there might I help you. So may I help you, come politeness, might I help you, ज्यादा पोलाइटनेस। मतलब ज्यादा पोलाइटनेस को शो करने के लिए हम लोग प्रेजेंट में माइट का इस्तेमाल करते हैं। गाइस कुछ सेंटेंसेस को देखते हैं। जैसे देखो, मैं अगर पास्ट की बात करता हूं, सबसे पहले पास्ट को लेकर चलते हैं। शायद बारिश हो सकती थी, अगर मैं पास्ट की बात कर रहा हूं, सो it Might rain.
शायद बारिश नहीं हो सकती थी, it might not rain. क्या बारिश हो सकती थी? अब जरूरी नहीं कि हर सेंटेंस में आप शायद लगाएँगे ही, वो तो हमारे मन की फीलिंग होती है शायद वाली, है ना। क्या बारिश हो सकती थी? Might it rain. बारिश क्यों हो सकती थी? Why might it rain. Who वाला बनेगा नहीं, समझना। राम तुम्हारी मदद कर सकता था पास्ट में, so Ram might help you. Ram तुम्हारी मदद नहीं कर सकता था, Ram might not help you. क्या राम तुम्हारी मदद कर सकता था? Might Ram help you. Ram तुम्हारी मदद क्यों कर सकता था? Why might Ram help you. कौन तुम्हारी मदद कर सकता था? Who might help you. तुम्हारे पापा तुम्हें पीट सकते थे। उस वक्त जब मैं तुम्हारे घर आया था तुम्हारे पापा बहुत ज्यादा गुस्से में थे, तो ऐसी संभावना लग रही थी कि तुम्हारे पापा तुम्हें पीट सकते थे। Your father might beat you. तुम्हारे पापा तुम्हें नहीं पीट सकते, ऐसी कोई संभावना लगी नहीं रही थी कि तुम्हारे पापा तुम्हें पीट सकते थे, मतलब तुम्हारे पापा तुम्हें नहीं पीट सकते थे। Your father might not beat you. क्या तुम्हारे पापा तुम्हें पीट सकते थे? ऐसी कोई संभावना थी? So might your father beat you. तुम्हारे पापा तुम्हें क्यों पीट सकते थे? क्या ऐसा रीजन था जिसके कारण तुम्हारे पापा तुम्हें पीट सकते थे? So why might your father beat you. कौन तुम्हें पीट सकता था? क्या लग रहा था तुम्हें? किस व्यक्ति के बारे में ऐसा डाउट था कि कौन तुम्हें पीट सकता था? Who might beat you. तो इस तरह के हम सेंटेंस बना सकते हैं। गाइस ये जो चारों है ना, ये वन बाय वन अगर मैं सेंटेंस लेके आप लोगों को समझाने की कोशिश करूँ तो शायद आपको बहुत गहराई से समझ में आ पाए। तो आइए मेरे साथ आगे हम लोग चलते हैं। देखिए, हम लोग पास्ट में अगर पॉसिबिलिटी को शो करना है तो हम लोग माइट का इस्तेमाल करते हैं। पास्ट में पॉसिबिलिटी को इस्तेमाल करना है हम लोगों को तो हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं? माइट का। जैसे देखो, शायद बारिश हो सकती थी, शायद, तो ये पास्ट का सेंटेंस है, सो it might rain, शायद बारिश हो सकती थी, it might rain. शायद सोहन उत्तीर्ण हो सकता था, सोहन एक सब्जेक्ट का नाम है, सो सोहन माइट, उत्तीर्ण होना मतलब पास होना, ज्यादा ही हिंदी हो गई, पास, सो सोहन माइट पास। शायद राधा उसे चाटा मार सकती थी, शायद Radha, so Radha might slap, अब कोई लड़का है तो हिम, है ना। आगे देखिए, शायद वे व्यापार शुरू कर सकते थे, शायद, और बात हो रही है पास्ट की, है ना, so they might start business. आगे देखिएगा, शायद वह तुम्हें माफ कर सकता था, सो वह तुम्हें, so he might forgive you, forgive मतलब होता है माफ करना, फॉरगिव you. आगे देखिएगा, शायद वह पैसे चुरा सकता था, शायद और था, शायद वह पैसे चुरा सकता था, वह मतलब ही माइट स्टील मनी। आगे देखिएगा, शायद आकाश हमारी मदद कर सकता था, आकाश, सो आकाश माइट हमारी मदद कर सकता था, हेल्प अस। आगे देखिएगा, शायद वह मुझे धोखा दे सकता था, शायद धोखा, वह मुझे धोखा दे सकती थी, कोई लड़की है, she might cheat me. अब देखिएगा दोस्तों, पास्ट में संभावना को दर्शाने के लिए सेंटेंसेस हैं, आप इनका स्क्रीनशॉट जरूर लीजिए, इसको कॉपी में लिखिए, इनकी प्रैक्टिस कीजिए, तब आप लोगों को बहुत आसान लगेंगे। दूसरा देखिएगा, अगर हम लोगों को प्रेजेंट में कम पॉसिबिलिटी को शो करना है तो हम लोग वर्ड यूज करते हैं शायद ही। यहां देखिए हर सेंटेंस में आपको शायद ही मिलेगा, है ना, और ये सेंटेंस है प्रेजेंट का, क्योंकि आपको सकता है हर सेंटेंस में मिलेगा, है ना। तो हम माइट को प्रेजेंट में भी यूज कर सकते हैं कम, कम पॉसिबिलिटी के लिए, कम संभावना के लिए। जरा देखते हैं, शायद ही बारिश हो सकती है, सो it might rain. तो आप बोलेंगे सर ये दोनों सेंटेंस तो सेम लग रहे हैं। यही तो बात है कि जब हम लोग प्रेजेंट में बात करेंगे तो it might rain, और जब पास्ट में बात करेंगे तो भी it might rain, लेकिन दोनों के मीनिंग अलग-अलग होंगे उस पर्टिकुलर टेंस के हिसाब से। It might rain, शायद ही वह तुम्हारी मदद कर सकता है, so he might help you, शायद ही हेल्प you. आगे देखिएगा, शायद ही वह यहां आ सकता है, शायद ही, so he might come here. आगे देखिएगा, शायद ही मैं उसे इनवाइट कर सकता हूं, यह हमारा सब्जेक्ट है मैं, शायद ही मैं, सो I might invite कर सकता हूं, इनवाइट, कोई लड़का है हिम, कोई लड़की है हर, जैसा आपको लगे, ठीक है। शायद ही वह किसी को धोखा दे सकता है, वह हमारा सब्जेक्ट है वह, शायद ही वह किसी को धोखा दे सकता है, सो ही माइट चीट किसी को, एनीबडी लिख लो, so he might cheat anybody. शायद ही वह गाना गाए, शायद ही वह गाना गाए, so he might sing a song. देखिएगा, शायद ही वह सच बोले। अब देखो ऐसा भी हो सकता है शायद ही वह गाना गाए, जरूरी नहीं कि सब में सकता ही लगना चाहिए। शायद ही वह गाना गाए, he might sing a song. शायद ही वह सच बोले, शायद ही वह तुम्हें सपोर्ट करे, ये सेंटेंस हो तो भी हम माइट इस्तेमाल करते हैं। शायद ही वह सच बोले, so he might speak truth, speak truth. शायद ही वह तुम्हें सपोर्ट करे, so he might support you. ध्यान दीजिएगा दोस्तों। इसी तरह अगर हम लोगों को नेक्स्ट चीजों को समझना है, अगर प्रेजेंट में ज्यादा पोलाइटनेस को शो करना है हम लोगों को, तो भी माइट का इस्तेमाल करते हैं। प्रेजेंट में परमिशन मांगना हो वो भी ज्यादा पोलाइटनेस के साथ, तो भी हम लोग यूज करते हैं माइट का। जरा देखिएगा, क्या मैं अंदर आ सकता हूं, तो हम लोग जनरली क्या यूज करते हैं, मैं। यहां पर हम लोगों ने यूज किया might, might I come in, might I come in. अब मैं से ज्यादा पोलाइटनेस दर्शाना है तो हम लोगों को माइट लगाना पड़ेगा। क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो, might you help me, might you help me. आगे देखिएगा, क्या मैं कुछ पूछ सकता हूं, ज्यादा पोलाइटनेस के साथ क्वेश्चन किया मैंने, might I ask something, might I ask something. आगे देखिएगा, क्या मैं स्टेज पर जाऊं। अब देखो मैंने क्या पूछा, क्या मैं स्टेज पर जाऊं, मैं ऐसा नहीं बोला क्या मैं स्टेज पर जा सकता हूं, नो, शॉर्ट में पूछ लिया क्या मैं स्टेज पर जाऊं, so might I go on the stage, on the stage. आगे देखिएगा, क्या तुम मुझे संभाल सकते हो, might you Might you look after me? Look after का मतलब होता है दोस्तों संभालना। क्या मैं, अब क्वेश्चन मार्क आएगा, क्या मैं अंदर बैठ सकता हूं? थोड़ा सा ना, क्या मैं अंदर बैठ सकता हूं? माइट आई, माइट आई अंदर बैठ सकता हूं, sit in, might I sit in. क्या मैं कुछ बोलूं? Might I, might I speak something, क्या मैं कुछ बोलूं? माइट आई स्पीक समथिंग। ये सब क्वेश्चन है। जब प्रेजेंट में परमिशन मांगना है वो भी ज्यादा पोलाइटनेस के साथ, तो हम लोग इस्तेमाल करते हैं माइट का। आगे देखिएगा, ठीक है गाइस, अब जरा समझने की कोशिश कीजिएगा। आप यहां पर वापस आते हैं हम लोग। अब देखिए फिर से एक बार थोड़ा सा समअप कर लेते हैं उसको। माइट किन कंडीशन में यूज किया जाता है? जब पास्ट में हम लोगों को पॉसिबिलिटी को बताना हो, जब प्रेजेंट में हम लोगों को लेस पॉसिबिलिटी को बताना है, तब हम लोग शायद ही वर्ड इस्तेमाल करते हैं। जब प्रेजेंट में मोर पोलाइटनेस को शो करना हो और जब प्रेजेंट में परमिशन मांगना हो विथ मोर पोलाइटनेस, तब हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं? माइट का। दोस्तों जब आगे के वीडियोस में मैं मे और माइट का आपको फर्क समझाऊंगा तो वहां पर और डिटेल में चीजों को एक्सप्रेस करूंगा आप लोगों के सामने, ताकि आपको दिमाग में किसी तरह का कंफ्यूजन न रह जाए। आगे मैं मॉडल से संबंधित बहुत सारे वीडियोस आने वाले हैं, अगर आप देख लेंगे माइंड ब्लो करने लग जाएगा आपको। दोस्तों यूट्यूब के हिस्ट्री में अभी तक इतने मॉडल्स नहीं पढ़ाए होंगे जितने आने वाले हैं आगे। तो आप अगर इन वीडियोस को देखते चलें, आप, मैं बोलता हूं, इतने ज्यादा नॉलेजेबल हो जाएंगे कि शायद कोई और चैनल आपको इतना नॉलेजेबल नहीं बना सकता। तो गाइस कंटिन्यूअस जुड़े रहिए, be connected with us. If you have any problem, so just ask a lot of question to us by commenting in the comment section. So whatever we can do for you, damn sure we will do for you. So please ask for help from us if you are having any kind of problem. Thank you so much for watching this video till the end.